हेलो एवरीवन, मैं आपके साथ मनोज वर्मा एंड इस वीडियो के अंदर मैं आपको बहुत ज़बरदस्त बताने वाला हूँ। अगर आप FOREX ट्रेडिंग करते हो और भी FOREX ट्रेडिंग एल्गो के साथ करते हो, अगर मैनुअल भी करते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, बट एल्गो के साथ करते हो तो ये फीचर आपके ट्रेडिंग के अंदर चार चांद लगाने वाला है। एंड प्रॉपर जो बेस है वेब सॉकेट पे बेस है, कुछ भी डिले नहीं है। फीचर क्या है मैं आपको बता देता हूँ। एज अ एग्जाम्पल मैंने ये वेबसाइट खोल रखी है MT5 की, डेमो अकाउंट यूज़ कर रहा हूँ मैं FOREX का। एंड इसके अंदर काफ़ी लोगों की डिमांड होती है, वो कहते हैं कि भाई हमें जब वो टोटल ऑफ प्रॉफिट हो रहा हो, एज अ एग्जांपल उन्हें टोटल ऑफ सौ डॉलर का प्रॉफिट हो रहा हो तो उनकी जो ट्रेड है वो कट जाए, या पचास डॉलर का लॉस हो रहा हो टोटल ऑफ, मैं टोटल ऑफ की बात कर रहा हूँ, इस बात का ध्यान रखना आप, तो उनकी ट्रेड कट जाए। एंड जो एल्गो करते हैं उसमें वो एक फिल्टर और लगा देते हैं, जो एक्स्ट्रा एडवांस लोग होते हैं वो कहते हैं कि वे प्रॉफिट एंड लॉस पे तो ट्रेड कटे कटे, उसके बाद हमारी एल्गो भी बंद हो जाए, मतलब हमारे जो भी ऑर्डर TRADINGVIEW से आए वो आना बंद हो जाए, मतलब TRADINGVIEW से आए पर ब्रोकर पे ना जाए। तो इन शॉर्ट मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमारा काम है ऑटोमेशन ट्रेडिंग कराना, वो भी TRADINGVIEW से। एंड FOREX मार्केट का आप कोई भी ब्रोकर MT4 हो, MT5 में हो, आप अगर ये दोनों आपका ब्रोकर सपोर्ट करता है तो आप FOREX ट्रेडिंग कर सकते हैं। एंड इसके ऊपर मैं पहले से ही दो वीडियो बना चुका हूँ, एपीआई कनेक्शन कैसे करते हैं, ऑर्डर कैसे लगाते हैं। ये तीसरी वीडियो है जिसके अंदर मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि हम आ, क्या कहते हैं प्रॉफिट एंड लॉस पे चीज़ें कैसे काटते हैं। एज एग्जांपल के लिए मैं आपको एक चीज़ दिखा दूं, तो मैं इस विंडो को इधर साइड करता हूं आपके सामने, जिससे मैं आपको ये चीज़ दिखा सकूं। इसे मैं राइट लेफ्ट राइट में कर लेता हूं एंड उसके बाद इस विंडो को मैं लेफ्ट में कर देता हूं आपके सामने, एंड ये मैंने लेफ्ट में करी। तो अगर आप देखोगे तो अभी आपको दिखेगा यहाँ पर मेरे दो ऑर्डर हैं, आपको ये दिख रहा होगा। एंड हमारा जो मोस्टली जो काम है वो है ऑटोमेशन ट्रेडिंग कराना। सपोज मानो आपने TRADINGVIEW पे कोई इंडिकेटर लगा रखा है एंड उस इंडिकेटर से आपका कोई भी अलर्ट्स आता है तो आप चाहते हो ऑटोमेटिक आपकी ट्रेडिंग हो जाए, मतलब ऑटोमेटिक आपकी ट्रेड हो जाए। एक चीज आपको पहले बता दूं, बहुत ज्यादा क्वेश्चन आते हैं कि वीपीएस लेना कंपलसरी है। मैं कहूंगा आपको हमारे सिस्टम अगर आप यूज कर रहे हो तो वीपीएस लेने की कोई जरूरत नहीं है, आप विदाउट वीपीएस काम कर सकते हो और वीपीएस से फास्ट काम करेगा। एज एग्जाम्पल के लिए दिखाना चाहता हूँ, ये गया मैं और मैंने ये लाइन डाली, जैसे इधर अलर्ट्स आएगा आप यहाँ देखना ऑर्डर आएगा, तो ये अलर्ट्स आएगा, ये ऑर्डर आया। तो ये देख लो कितना डिले, मतलब आप देख सकते हो। मेरे ख्याल से मुझे जो लगता है कि इसके अंदर तीन सौ मिली सेकेंड भी नहीं लगे होंगे। तो आप देख सकते हो दोबारा मैं एक ऑर्डर डाल रहा हूँ एंड ये जो ऑर्डर डाल रहा हूँ मैं हॉरिजॉन्टल लाइन से डाल रहा हूँ, आप देखना दोबारा अलर्ट्स आएगा, इधर आया और ये देखो ये ऑर्डर लग गया। तो आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा कि साइड में ऑर्डर लग रहे हैं और इधर से ऑर्डर आ रहे हैं। तो इस तरीके से हम ऑटोमेशन ट्रेडिंग करवाते हैं TRADINGVIEW की हेल्प से। एंड ये एक पार्ट था। अब दूसरा पार्ट जिस टॉपिक पे ये वीडियो बन रही है, ये वीडियो बन रही है कि total of profit and loss पे। तो जैसे अभी देख सकते हो मेरा अकाउंट छः रुपये छः डॉलर माइनस में चल रहा है एंड जो भी माइनस में चल रहा है वो डिजिट आप यहाँ देख सकते हो। ऐसे में मैं चाहता हूँ, आप चाहते हो कि पहले देखो आपको ये ऑटोमेशन ट्रेडिंग करने के लिए पहले वो दो दो वीडियो देखनी पड़ेगी अगर आप फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो को देख रहे हो। एंड जो यूजर मुझे जानते हैं उनके लिए ये काफ़ी यूजफुल चीज़ है, उनको कुछ करने की जरूरत नहीं, वो सारी चीज़ें जानते। तो सबसे पहले क्या आपको डैशबोर्ड पे जाना पड़ेगा। मैं इसको दोबारा से इधर कर देता हूँ, इसी के अंदर डाल देता हूँ।
एंड फिर मैं आपको दिखाऊंगा इस चीज़ को। तो एक मिनट मैं इसमें डाल के इसे फुल विंडो में कर देता हूँ। तो सबसे पहले आपको NEXTLEVLEBOT पे आना पड़ेगा। ये हमारी वेबसाइट है, यहाँ पर आपको साइन अप करना पड़ेगा, रजिस्टर करना पड़ेगा, उसके बाद लॉगिन करना पड़ेगा। एंड लॉगिन करने के बाद आपको डैशबोर्ड पे क्लिक करना है। मैं डैशबोर्ड पे क्लिक करूंगा, इस तरीके का पेज आ जाएगा। एपीआई ऐड करनी पड़ेगी, उसकी वीडियो मैंने पहले से बना रखी। अभी बात कर रहे हैं हम total of loss and profit. इसके लिए आपको एम टू एम पे आना पड़ेगा। ये रहा एम टू एम। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको मिलेगा एम टू एम ओल्ड और M to M new. New M to M पे क्लिक कर लेना है। न्यू एम टू एम पे क्लिक करने के बाद आपकी ये टेबल है जिसमें मैंने काफ़ी सारी टेबल बना ऑर्डर एम टू एम के लिए चेकिंग के लिए बना रखे हैं, तो आप इसे इग्नोर करना। आप चाहो तो इसे डिलीट भी मार सकते हो वन बाय वन, मैं आपके सामने मार ही देता हूँ। एंड नई टेबल क्रिएट करते हैं। तो मैंने ये सारे डिलीट मार दिए। अब मेरे पास टेबल में कुछ भी नहीं है। तो आपकी एपीआई अगर कनेक्ट है, उसके बाद आपको एड एपीआई पे क्लिक करना है। एड एपीआई पे क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, ब्रोकर का नाम सेलेक्ट करना है। तो मेरा जो M to M new M to M जिस पे चल रहा है वो MT5 है, MT4 MT5, तो मैंने ये सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद आपको एपीआई टाइप सेलेक्ट करनी है। जो मेरी एपीआई है, मैं एक बार चेक कर लेता हूँ जो मेरी एपीआई है वो कौन सी है। तो इसके लिए मेरे को डैशबोर्ड पे जाना पड़ेगा, एपीआई डैशबोर्ड पे। तो एपीआई क्रेडेंशियल पे गया मैं और एम टू एम की अभी जो मैं एपीआई यूज़ कर रहा हूँ इसकी एपीआई आईडी है six zero seven four five. तो मैं इधर चलता हूँ दोबारा से इस पेज पे और यहाँ फिर से ऐड करते हैं। एम टू एम सेलेक्ट कर लिया, इधर एपीआई सेलेक्ट करी तो हमारी एपीआई ये। अब मैं चाहता हूँ कितना प्रॉफिट एंड कितना लॉस, तो एक बार देख लेते हैं कितना लॉस हो रहा है। हमें दस डॉलर का लॉस हो रहा है। तो अभी के लिए हम क्या करते हैं, हम ऐसा कुछ लॉस करेंगे जिससे हमारा जल्दी हो जाए। तो अभी के लिए मैं पहले इसे साइड में विंडो कर लेता हूँ जिससे बहुत ईजी हो जाएगा दिखाना। तो मैं पहले की तरह इसे राइट साइड में कर रहा हूँ एंड दूसरी विंडो को लेफ्ट साइड में कर रहा हूँ जिससे थोड़ा सा ईजी हो जाए आपको दिखाने में। तो अब आप देख सकते हो, तो वो पेज कहाँ गया एम टू एम का, ये रहा। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था, ये हमने ब्रोकर टाइप सेलेक्ट करा, एपीआई आईडी सेलेक्ट करी। अब प्रॉफिट आप देख सकते हो चार डॉलर का चल रहा है, तो मैं इधर छः डॉलर डाल देता हूँ कि भाई छः डॉलर सॉरी पाँच डॉलर का प्रॉफिट, एक डॉलर का प्रॉफिट डाल देता हूँ और लॉस डाल देता हूँ मैं करीबन दस डॉलर का। तो मैंने दस डॉलर का लॉस और एक डॉलर का प्रॉफिट डाल दिया और मैं इसे ऐड कर देता हूँ। ऐड करने के बाद ये रो इस तरीके से आ जाएगी। अब यहाँ पर आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, यहाँ पर दो चीज़ें आएंगी, एक आएगा स्टेटस, एक आएगा डिसेबल एपीआई। दोनों का काम क्या है मैं आपको समझा देता हूँ। स्टेटस का मतलब है जैसे मैं स्टेटस ऑन करूंगा ये चेक करने लग जाएगा कितना मुझे प्रॉफिट हो रहा है और कितना मुझे लॉस हो रहा है। प्रॉफिट एंड लॉस में आप कोई भी एक चीज़ डाल सकते हो, ये कंपलसरी नहीं है कि आपको दोनों ही फील करने। अगर आप प्रॉफिट डालना चाहते हो प्रॉफिट डाल दो और लॉस में आप कुछ भी नहीं डालो, और लॉस डालना चाहते हो तो लॉस डाल दो, प्रॉफिट में कुछ नहीं डालो, या दोनों चीज़ें डालना चाहते हो दोनों। तो स्टेटस ऑन करते ही प्रॉफिट एंड लॉस चेक करने लगेगा। और डिसेबल एपीआई ऑन करते हो तो इसके साथ क्या होगा, ये एडवांस फीचर है कि आपकी ट्रेड कट जाएगी और उसके बाद जितने भी ऑर्डर आपके TRADINGVIEW से आएंगे वो ऑर्डर हम ब्रोकर तक नहीं भेजेंगे। It's mean कि आपका आज का गोल टारगेट हो गया, इट्स मीन कि आपने सोचा कि भाई मुझे पाँच हज़ार डॉलर का प्रॉफिट करना है, पाँच हज़ार डॉलर का प्रॉफिट हो गया, तो आपकी जो भी ट्रेड है आप नहीं करना चाहते हैं, या आप चाहते हो कि हाँ पाँच हज़ार डॉलर का लॉस हो गया उसके बाद आप ट्रेड नहीं करना चाहते, तो आपकी ऑर्डर TRADINGVIEW से आएंगे वो नहीं जाएंगे। ये मैं TRADINGVIEW के केस में कह रहा हूँ जो ऑटोमेशन ट्रेडिंग करते हैं। अब कई लोग होंगे जो मैनुअल ट्रेड करना चाहते हैं, उन्हें मतलब ही नहीं TRADINGVIEW ऑटोमेशन से, वो जाएंगे खुद बाय करेंगे यहाँ से और खुद सेल करेंगे, तो उनके लिए भी ये काम का फीचर है। वो चीज़ें बाय सेल करके थोड़ा सा किसी काम में लग जाएंगे और कहते हैं कि भाई इतने प्रॉफिट पे मेरी ट्रेड कट जाए तो अपने आप ही कट जाएगी। वैसे तो आप इसके अंदर टीपीएसएल का यूज़ कर सकते हो पर्टिकुलर ऑर्डर के लिए, बट आपके पास मल्टी पेयर हैं, मानो कि आपके पास यूरो यूएसडीटी है, बीटीसी है एंड जीपीवाई है, तो ऐसे कई सारे पेयर हैं। तो ऐसे केस में आप एज अ मैनुअल कर रहे हो तो आप total of overall profit and loss डाल सकते हो। तो अभी हम पहले एक बार चेक कर लेते हैं। तो मैंने प्रॉफिट एक रुपये डाला है, लॉस दस रुपये डाला, सॉरी एक डॉलर डाला है एंड लॉस दस डॉलर डाला है। एंड मैं स्टेटस ऑन कर रहा हूँ। जैसे मैं स्टेटस ऑन करूंगा अब ये देखना इधर जो अमाउंट है जैसे ये दस होगा, मतलब थोड़ा सा डिले होगा, जैसे अभी ग्यारह हुआ था ये कट गया, तो दस से ऊपर होते ही ये देखो ऑटोमेटिक आपके सामने ट्रेड कट गई। एंड ट्रेड कटने के बाद अगर आप हम इसे देखोगे, हम रिफ्रेश करके देखते हैं तो स्टेटस ये ऑफ हो जाएगा ऑटोमेटिक और ट्रिगर टाइम बता देगा। तो थोड़ा सा फ्रीक्वेंसी मतलब मिली सेकेंड की फ्रीक्वेंसी का फर्क आएगा, ऐसा भी नहीं है कि बहुत हाई आएगा, ऐसा भी नहीं है बिल्कुल लो आएगा, बस थोड़ा सा फर्क आएगा। हो सकता है कि इस बीच में मैंने दस डॉलर डाला था तो हो सकता है मेरी चौदह डॉलर के लॉस पे कटती, चार डॉलर का फर्क आ जाता। तो ये चीज़ आपको फर्क देखने को मिलेगी। एक लाइव एग्जांपल दिया है, ये चीज़ आप MT4 के साथ भी कर सकते हो, MT5 के साथ भी कर सकते हो। Thank you for watching this video and bye. And अगर आप नए हो तो वो दो वीडियो जरूर देख लेना, उसके बिना आप यहाँ तक पहुंच नहीं पाओगे। एंड किसी भी तरीके का सपोर्ट चाहिए तो हमारे टेलीग्राम, एक बार मैं बता देता हूँ, हमारे कॉन्टैक्ट के पेज पे एक बार दिखा देता हूँ। तो आप हमारे कॉन्टैक्ट के पेज पे जाके सपोर्ट टीम से कॉन्टैक्ट कर सकते हो एंड साथ ही हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हो, वहां पर भी आपकी हेल्प कर दी जाएगी। Thank you for watching this video and bye.